नमशकार मधिप्रदेश की गौालियर में दबंग ने दौलतपूर दोनी मेना कराईया इत्मा वीरवगा पचौरी आदी समेत दरजनों गाओं को जोगिने वाले मुख्य मार्ग को जेसीबी की मदद से गढ़े खोद कर बंद कर दिया है इससे इन गाओं के रहने वाले लोगों को गाओं से बाहर आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़े रहा है ग्रामिडों ने इसकी शिकायद टपा तहसील के लेकर जिला कलेक्टर और इस्थानी जनप्रती निदियों तब को कर दी है लेकिन उनकी सुनवाई कहीं नहीं हुई इससे दुखी होकर दौलतपुर और दोनी मैना के हजारों ग्रामिडों ने अब लोगसभत चुनाओं के बहिशकार का एलान कर दिया है ग्रामिडों का कहना है कि अपनी समस्या को लेकर वहाँ ग्वालियर लोगसभा से भाजपा के प्रत्याशी भरत सिंग कुश्वाह के पास भी गए थे लेकिन उन्होंने भी चुनाओं का हवाला देते हुए इन लोगों को बापस भेज दिया दरसल नेता जी को यहाँ डर सता रहा है कि अभी चुनाओं है हमारा नुकसान हो जाएगा इस तरह इस मावले में ग्रामेडों की कोई सुनभाई नहीं हो रही है जिससे तरस्त होकर अब ग्रामेडों ने लोगसभा चुनाओं के बहिशकार को लेकर भी एलाम कर दिया है आपको बता दे मुक्यमार्गों को जोड़ने वाले इस रास्ते के अवरुद्ध होने से दरजनों गाओं के ग्रामेडों को लगभग 9 किलो मीटर का चक्कर काट कर अपनी खेती बाजार और स्कूल पढ़ने जाने वाले बच्चों को स्कूल जाना पढ़े रहा है 9 किलो मीटर के फेर वाला यह रास्ता भी जरजर हालत में है जिसकी बज़ा से इससे पहुचने में भी ग्रामेडों को लंबा समय लगता है हालात यह है कि अगर कोई व्यक्ति बिमार हो जाता है तो समस्या और भी बढ़ल हो जाती है ग्रामेडों का ये भी कहना है कि इस रास्ते को वहाँ अपने जन सहयोग से भी बनाने को तयार थे जिसके लिए उन्होंने आपस में भी चंदा कर लिया था और काम भी प्रारंब कर दिया था लेकिन दबंग, मलकीत, सिंग और उसके सहयोगियों ने आकर लोगों को डराया, धंकाया और गोली मायने की धंकी देते हुए काम को बंद करबा दिया जिसकी शिकायत सभी गनामिडों ने एकतरित होकर पंचनामा बनाकर तहसिलधार से लेकर कलेक्टर तक से की लेकिन उनकी रास्ते को किसी ने भी बनबाने में मदद नहीं की